नमस्कार दोस्तों क्लास एट्थ महाराष्टर स्टेट बोर्ड मैथमाटिक्स चाप्टर नॉम्बर नाइन डिसकाउंट एंड कमिशन प्रेक्टिसेट 9.2 प्रेक्टिसेट 9.5 तक क्वेशन हमने इसके पहले के वीडियो में कवर किये हैं अब हमें 9.2 के क्वेशन स्वाल करना है तो इस चाप्टर का सबसे पहले हमने बेसिक कंसिप्ट का एक वीडियो लिया है उसमें सभी पॉइंट्स जो हैं वो एक्स्पिलन किये हैं जिसे की मतलब जिसे के क्वेशन हम आसाने से स्वाल कर सके तो पहले आप वो वीडियो जरूर देखें और फिर उसके बाद यह वीडियो देखें तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेस्ट है कि चैनल को सबस्क्राइब करें अगर वीडियो अच्छा लगा तो जरूर उसे लाइक करें शेर करें अपने दोस्तों में और बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल जाएं अब कॉशन नूमर वन क्या है देखिए जॉन सोल्ड बुक्स वर्थ रुपिस 4,500 फैरो पब्लिशर जॉन ने एक पब्लिशर के लिए 4,500 रुपिस के बुक्स जो है वो बेच दिये फर इस ही रिसेवड 15 परसेंट कमिशन तो इसके लिए उसे 15 परसेंट का कमिशन मिला complete the following activity to find the total commission जॉन आप्टेंट तो जॉन को कितना actual commission मिला actual कितने रुपिस मिले यह find करने के लिए जो next नीचे activity दी गई है उसे complete करिए अब देखिए जो commission होता है वो actually selling price के उपर दिया जाता है जितना भी percentage commission है वो percentage हमें find करने है selling price के तो selling price के ही 15% तो 4500 रुपिस के उसने books sold की है तो 4500 का 15% हमें find करना होगा तो हम यहाँ पे question आप solve करते हैं selling price of books रुपीज 4,500 सभी books की मिला के selling price 4,500 रुपीज है rate of commission commission का rate है 15% commission obtained तो 15% of 4,500 15% के लिए percentage अगर हम sign हटा देते हैं तो 15 को हमें 100 से divide करना होता है और multiply करना है off को multiply रुपीज 4,500 तो numerator में 2 zeros और denominator में 2 zeros cancel 45 और 15 का multiplication करना है 15,5 जा 75, 75 को 7 बारो 15,4 जा 60 प्लस 7, 67 तो रुपीज 675 का commission जान को actually मिल जाएगा question number 2 है देखिए रफीक sold flower worth रुपीज 15,000 by giving 4% commission to the agent find the commission he paid find the amount received by रफीक रफीक sold flowers worth रुपीज 15,000 रफीक ने 15,000 रुपीज के flowers sold के, sell के, बेच दे by giving 4% commission 4% commission देने के बाद agent को find the commission he paid तो उसने कितना commission दिया and find the amount received by रफीक और रफीक को कितनी amount मिली अब commission के साथ में क्या होता है देखिए एक होता है buyer जो purchase करता है और एक होता है seller जो sell करता है मतलब seller बेचने वाला buyer purchase करने वाला buy करने वाला अब जब भी buying करने होती है तो हमें commission पे करना होता है तो जो buying करने के वाली price होती है जितने भी rupees को उस ने buy किया है उसमें हमें commission plus करना होता है तो वह buyer के लिए total cost price हो जाती है और seller के लिए से selling price हो जाती है वह होता है कि जिस भी price को buyer को sale कर रहा है उसमें से commission minus करके जो बचेगा पैसा है उतना हमें या उस seller कू मिल जाएगा सेलर के लिए कमिशन माइनस करके अमाउंट मिल जाएगी बायर के लिए कमिशन प्लस करके अमाउंट जो है वो देनी पड़ेगी तो रफिक सोल फ्लावर्स वर्थ रुपीस 15,000 बाय गिवन 4% का कमिशन है तो जैसी के हमने इसके पहले जो कुशन लिया है उसमें स्वाल किया था उसी हिसाब से हम स्वाल करेंगे एक्ट्वल सेलिंग प्राइज जो है वो है रुपीस 15,000 कमिशन है 4% तो एक्ट्वल कमिशन इस इकल टो 4% आफ रुपीस 15,000 15,000 का 4% तो 4% परसेंटेज का सिंबॉल यहां से निकाल दो तो 4 अपॉन 100 इन्टो 15,000 तो अब हमें यहां के दो जिरोज और यहां के दो जिरोज कैंसल करना है 15,000 फोरजा 60 और यहां का एक जिरो तो रुपीस 600 का कमिशन जो है वो कमिशन एजन्ट को मिल जाएगा तो कमिशन ही पेड तो कमिशन ही पेड कमिशन ही पेड इस इकोल तो रुपीस 600 600 रुपीस का उसने कमिशन पे किया है फैंड आमाउंट ही रिस्यूट आमाउंट रिस्यूट बाई रफिक 15,000 या 15,000 में उसने बेचा था लेकिन उसमें से 600 रुपीस उसे कमिशन एजन्ट को देने पड़े तो 15,000 माइनस 600 तो यह होगा 14,400 रुपीस तो एक्चुले उसे मिल जाएंगे 14,400 रुपीस क्वेशन नमबर त्री है फार्मर सोल्ड फूड ग्रेंस 4 रुपीस 9,200 त्रू एन एजन्ट एक फार्मर ने एजन्ट के त्रू एजन्ट के दोरा 9,200 रुपीस के फूड ग्रेंस जो है जो दान्या है वो उसने बेचा दे रेट आफ कमिशन वोज 2% कमिशन का रेट 2% था तो एजन्ट को कितने रुपीस मिले अब 9,200 रुपीस के सिल किया है तो टोटल जितने रुपीस का सिल हुआ है उसके जो भी परसेंटेज कमिशन है वो परसेंटेज उस प्रैस के फैंड करने होंगे तो अब यहाँ पर जो सेलिंग प्रैस होगी रुपीस 9,200 9,200 रुपीस कि सेलिंग प्रैस होगी कमिशन का जो परसेंटेज होगा वो होगा 2% तो एक्चुल कमिशन इन रुपीस रुपीज में जो commission होगा वो find करने के लिए हमें 2% find करना होगा 2% off 9200 रुपीज का तो percentage का symbol यहां से हटा देने के बाद 2 को हमें 100 से divide करना होगा off को multiply और 9200 अब यहां के 2 zeros यहां के 2 zeros cancel करिए 92 को 2 से multiply करिए 2 to the 4 2 to 9 the 18 तो 184 रुपीज का commission हो जाएगा तो commission agent को जो पैसे देने होंगे वो 180 रुपीज देना होगा तो हमें यहां पर लिखना होगा the agent got rupees 184 as commission agent को 184 रुपीज के स्वरुप में मिले next question है question number 4 next question है question number 4 उमा ताई पर्चेस्ट दो फॉल्लिंग एटम्स फ्रम खादी बंडर उमा ताई ने following atoms यहां पर जो atoms दिये गए हैं वो खादी बंडर से पर्चेस किये हैं 3 सरी फॉर रुपीज 560 इच हर सरी की किमत 560 रुपीज ऐसे 3 सरी जो हैं सरीयां उसने खरी दी हैं उमा ताई ने 6 bottles of honey 4 रुपीज 90 इच एक बोटल की किमत 90 रुपीज ऐसी 6 bottles उमा ताई ने पर्चेस की हैं on the purchase purchase के उपर she received a rebate of 12% तो उसे 12% का उमा ताई को 12% का rebate मिला है rebate मने कि यह एक प्रकार का discount ही होता है जो कि किसी private सोंस्ता या government से दिया जाता है मतलब अगर rebate दिया गया है अगर यह government की तरफ से होगा तो जो 12% amount होगा वो government pay करेगी जो भी बेच रहे होने तो जो भी rebate होगा वो एक प्रकार का discount ही होगा तो how much total amount did उमाताई pay? तो उमाताई को कितने रुपीज pay करने होगे लेकिन उमाताई के लिए cost price है तो उमाताई के लिए cost price होगी तो cost price for 3 saris 3 saris की cost 3 saris की cost 3 saris की और 6 bottles की cost तो जो एक saris की cost है 560 ऐसे 3 तो तीनों की किमत find करने के लिए हमें इनका multiply करना होगा तो 560 into 3 तो 3,0,0,3,6,0,8 को 8 लेकना है बारो 1,3,5,0,15 प्रस 1,16 रुपीज 1,680 रुपीज तीन साडियों की cost होगी cost of price for 6 bottles of honey is equal to 6 into एक बोटल की cost रुपीज 90 है तो अब हमें 90 से 6 को multiply करना होगा तो 90 into 6 960 54 एक जिरो तो रुपीज 540 रुपीज 540 का आने का cost होगा तो टोटल जो cost होगी टोटल cost is equal to रुपीज 1,680 प्लस रुपीज रुपीज टोटल क्वास्ट होगी जिसके उपर 12% का discount है तो अब discount percentage discount percentage is equal to 12% तो actual discount in rupees discount in rupees अगर find करना है तो हमें 12% find करने होंगे 12% of rupees 2220 के अब इतना जो discount है या rebate जो है हमें यहाँ पर rebate लिखना है और यहाँ पर भी rebate लिखना है rebate या discount तो is equal to 12% percentage का symbol यहाँ से हटा दें तो 12 को 100 से divide करना पड़ेगा off को multiply 2220 को multiply अब देखें एक जिरो cancel करिए अब cancellation नहीं होता है तो 12 से multiply करके एक डिजिट चोड़कर point दिना है तो 12 से 24 बारो टू 12 से 24 प्लस 2 26 बारो टू 12 से 24 प्लस 2 26 एक डिजिट चोड़कर point 266 रुपीज 0.4 रुपीज का discount मिला अब जो amount paid होगी वो total cost से rebate minus करना पड़ेगा तो हम यहां पे amount paid is equal to लिखेंगे total cost minus rebate total cost से rebate हमें minus करना पड़ेगा total cost है 2220 रुपीज 266 रुपीज 40 पैसे का rebate मिल गया तो 2220 minus 266.4 subtract करना होगा तो यहां से subtract नहीं होगा तो यहां से बारो फिर यहां पे 10 10 से फिर यहां पे एक बारो 10 यहां पे रहेगा 9 तो 10 minus 4 6.9 minus 6 3 1 से 6 subtract नहीं होगा तो यहां पे 1 यहां पे 11 11 minus 6 5 1 से 2 subtract नहीं होगा 1 11 minus 2 9 यहां पे 1 1,953 रुपीज 60 पैसे तो 1,953 रुपीज 60 पैसे है पे करना होगे उमाताई को अगर वो चीजे जो है पर्चिस करनी है तो तो उमाताई पैड रुपीज 1,953.6 रुपीज तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों अभी एक क्वेशन इस प्रैक्टिस सेट का रहे गया है वो हम आने वाले वीडियो में एक्स्पिलन करेंगे तो अब जो नेक्स्ट क्वेशन होगा उसके बाद दीवाली तक का जो प्रशन है आफियरली का जो प्रशन है वो समफ्त हो जाएगा यूटूबर दीवाली तक के या हाफियरली एक्जामत के सभी चप्टर्स के क्वेशन्स मैंने अप्लॉड कि intervenes हैं विद्धियर बेसिक बेसिक पॉइंट्स के साथ तो अब नेक्स्ट जो पार्ट होगा वो चाप्टर नुमर टेन है डिविजिन ऑप अलमेल्स तो वह भी जल्द ही मैं शुरू करूंगा तो आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवात